बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम RamzanSpecial में बनाएंगे बहुत ही यूनिक और नए तरह के Pakora फ्राइज़ की रेसिपी। शायद ही आपने इस तरह से Crispy करारे पकौड़ों को फ्राइज़ की तरह बनाकर खाया होगा। अक्सर बच्चों को French fries बहुत पसंद आती है और घर के बड़ों को pakore खाने का बहुत शौक़ होता है। इस नए तरीके से बनाओगे तो घर के सभी रोज़ेदार बच्चे हो या बड़े पूरी प्लेट भर के खा जाएंगे। तो चलिए StreetFood की तरह टेस्टी कुरकुरे ये Pakora फ्राइज़ किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Pakora फ्राइज़ बनाने के लिए यहाँ पर देखिए तीन बड़े साइज़ के कच्चे आलू ली थी मैंने और उसका छिलका निकाल कर इस तरह से देखिए French fries की कट होती है ना उस तरह से लंबे और पतले काट ली हूँ। French fries में क्या होता है कि थोड़े बड़े साइज़ के आलू काटे हुए होते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पर Pakora फ्राइज़ बना रहे हैं ना तो थोड़े पतले स्लाइस काटना है ताकि जब Pakora फ्राई करें तो आलू अंदर तक अच्छी तरह से गल जाए। इसे आपने कद्दूकस नहीं करना है, चाकू की मदद से काटना है, जिसकी वजह से अच्छे से कट हो जाती है। देखिए इस तरह से लंबे लंबे। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाने के लिए कुछ स्लाइस भी रखी हूँ आलू की, ये मैं काट कर भी दिखा देती हूँ, आसानी से कट जाते हैं। और फिर इसे पतला और लंबा इस तरह से काट लेना। ये देखिए French fries की तरह कट हो जाती है। और इसे पानी में डाल देना है ताकि ये काले नहीं पड़े। ये देखिए इस तरह से कट लगाते हैं ना तो दिखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं, बच्चों को भी खाने में मज़ा आ जाता है और आपको कटिंग करने में भी अच्छा लगेगा। तो मैंने सारे इसी तरह से काट कर पानी में डाल दी हूँ ताकि ये काले नहीं पड़े। तो तीन आलू से देखिए कितने सारे मैंने काट कर तैयार कर ली। उसी के साथ pyaz भी लेना है हमें। तो यहाँ पर एक बड़े साइज़ की मैंने pyaz ली हूँ और इस तरह से जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा इसका लच्छा निकालना है। तो बड़े साइज़ की pyaz लोगे ना तो अच्छे से इसके रेशे निकलेंगे। तो इसे एक एक छुट्टा छुट्टा कर देंगे इस तरह से हम। ये जो Pakora फ्राइज़ बना रहे हैं ना हम, इसमें आपको pakore का टेस्ट भी आएगा और फ्राइज़ का टेस्ट भी आएगा। pyaz थोड़ी कम ही रखना है, आलू ज़्यादा रखना है। देखिए इस तरह से इसके सभी रेशे अलग कर लेंगे हम। इस तरह से जब pyaz को छुट्टी कर लेते हैं ना तो pakore हमारे बहुत ही Crispy बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए अब pakore किस तरह से बनाना है तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए आलू की स्लाइस को मैंने थोड़ा सा धो ली दो बार पानी से और जाली वाले बर्तन में रख दी हूँ ताकि इसमें से सारा पानी निकल जाए, क्योंकि अगर इसमें पानी रहेगा ना तो जो भी हम आटे डालेंगे वो थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा। अब एक बर्तन ले लेंगे हम, उसमें ये सारे आलू को डाल देते हैं। अब इस पर pyaz डाल देंगे एक पूरी बड़ी साइज़ की, जिसे हमने लच्छे की तरह काट कर रखा है। अब देखिए हम यहाँ पर Pakora फ्राइज़ बना रहे हैं तो pakore का भी टेस्ट लाने के लिए इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया है मुट्ठी भर के और एक से डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा था जिसे मैंने बारीक बारीक काट कर ली हूँ। काट कर लेना तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक चम्मच फूल भर के कुटी हुई लाल मिर्च है और एक चम्मच है कुटा हुआ धनिया। तो कुटा हुआ धनिया लेते हैं ना तो उससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, दरदरा सा कुटा हुआ है। और नमक ले लेंगे टेस्ट के हिसाब से। तो ये सभी चीज़ें डाल देते हैं।
पहले ये नमक डाल देंगे और सभी चीज़ें डाल देते हैं। अब देखिए इसे मिक्स करने से पहले ना गैस पर कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख देना है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है ना तो प्याज और आलू में से पानी निकलने लगता है और जितना पानी निकलेगा ना उतना हमें आटे ज़्यादा डालना पड़ेगा, क्योंकि ये ढीला होने लगता है। इसके लिए यहाँ पर मिक्स करना है और एक तरफ तेल गरम करने के लिए रख देना है, क्योंकि फटाफट से ये तो पाँच मिनट में बनकर तैयार ही हो जाते हैं। अब पकौड़ों को Crispy बनाने के लिए इसमें डालेंगे हम कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर चार चम्मच मैं कॉर्नफ्लोर का आटा डाल रही हूँ, इससे बहुत ही Crispy करारे बनते हैं। तो चार चम्मच फूल भर के कॉर्नफ्लोर डालना है। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है आपके पास तो चावल का आटा भी डाल सकते हो इसकी जगह पर। अब देखिए यहाँ पर Pakora फ्राइज़ बना रहे हैं तो यहाँ पर हम थोड़ा सा बेसन भी डालेंगे, क्योंकि जो फ्राइज़ होती है ना French fries, उसमें सिर्फ कॉर्नफ्लोर ही डाला जाता है, लेकिन यहाँ पर Pakora फ्राइज़ है, इसके लिए हम थोड़ा बेसन भी डालेंगे। तो बेसन थोड़ा कम ही डालना है। यहाँ पर दो से तीन चम्मच मैं बेसन डालूंगी। चार चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर डाली हूँ और तीन चम्मच ये बेसन का आटा। बस अब सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर दो चम्मच मैं हरी मिर्च का पेस्ट डाल रही हूँ, तो मैं ये डालना भूल गई थी तो अभी डाल देती हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर अभी मिक्स नहीं करी हूँ बराबर से। आप अपने तीखेपन के हिसाब से डाल सकते हो। तो अभी इसे मिक्स कर लेते हैं सभी चीज़ों को। हरी मिर्च का पेस्ट जो मैंने डाली वो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है, तो आप अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे मिक्स कर ली हूँ और अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी बाइंडिंग नहीं हो रही है और नमक डालने की वजह से देखिए काफ़ी सारा पानी निकल गया है, क्योंकि प्याज में से बहुत सारा पानी निकलता है ना, इसके लिए। आलू और प्याज पर बिल्कुल भी आटे की कोटिंग नहीं लग रही है, तो थोड़ा कॉर्नफ्लोर मैं और डालूंगी। तो आपने भी इस तरह से देख लेना है कि कोटिंग अच्छे से हो जाए ना आटे की, बस उतना ही आटा डालना है। तो यहाँ पर ये चम्मच से मैंने पाँच चम्मच फिर से कॉर्नफ्लोर ले ली हूँ। तो चार चम्मच मैंने पहले डाली थी कॉर्नफ्लोर और ये पाँच चम्मच डाल रही हूँ अभी। टोटल मैंने नौ चम्मच कॉर्नफ्लोर डाली इसमें। ये देखिए आलू को मैं बता रही हूँ आपको कि बिल्कुल भी इस पर आटा नहीं लग रहा है, इसकी कोटिंग नहीं लग रही है आटे की, इसीलिए मैंने पाँच चम्मच और कॉर्नफ्लोर डाली। तो आपने भी इस तरह से देख लेना। और तीन चम्मच मैं इसमें बेसन का आटा डाल रही हूँ। तो प्रॉपर आपने क्या करना है कि कोटिंग हो जाए ना इस तरह से आपने भी आटा डालकर इसे बाइंडिंग कर लेना इसकी। तो छः चम्मच मैंने यहाँ पर बेसन डाली हूँ और नौ चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दी हूँ टोटल। अब फिर से मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। देखिए यहाँ पर अब बाइंडिंग बराबर से हो गई है। तो आपने भी इस तरह से देखकर आटा इसमें डालना है और इसे जितनी देर छोड़ोगे ना आप उतना ही इसमें से पानी निकलने लगता है। तो फटाफट से हम इसके pakore फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से बाइंडिंग हो रही है प्याज और आलू पर, ये देखिए। तो चलिए इसके pakore फ्राइज़ बना लेते हैं। यहाँ पर देखिए पकौड़ों को फ्राई करने के लिए तेल मैंने अच्छी तरह से गर्म कर ली हूँ। अब pakore को देखिए इस तरह से हम छुट्टे छुट्टे डालेंगे, गोल बनाकर नहीं डालना है, इस तरह से छुट्टे छुट्टे डालना है और गर्म तेल में ही डालना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस तरह से डालते जाना है। देखिए तेल अच्छी तरह से गर्म होगा ना तो बहुत ही अच्छे Crispy कुरकुरे बनकर तैयार होते। इसका क्या है, आपको शेप नहीं देना इन पकौड़ों का, बस फ्राइज़ की तरह ही इसे हम फ्राई करते, वरना पकोड़े को हम उठा उठा कर गोल बना कर डालते हैं ना, इसे ऐसे ही छुट्टे छुट्टे डालना है। और अब हम गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे, क्योंकि तेल अच्छा हमारा गर्म हुआ हुआ है, अंदर तक भी आलू हमारे अच्छे से पक जाए इसके लिए। प्याज जब आपने काटे ना तो प्याज भी थोड़ी मोटी काटना है आलू के हिसाब से, ताकि प्याज हमारी जले नहीं। यहाँ पर एक मिनट हो गया है, अब इसे हम पलट लेते। ये अपना शेप अच्छे से पकड़ लेते ना, इसके लिए पहले थोड़ी देर इसे टच बिल्कुल भी नहीं करना है। और मीडियम फ्लेम पर फ्राई करते हैं ना तो अंदर तक अच्छी तरह से पक जाते हैं, आलू बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहते। ये देखिए दिखने में ही पता चल रहा है कि कितने कुरकुरे दिख रहे हैं ये। ये थोड़े से और फ्राई करेंगे हम, थोड़ा और गोल्डन कलर लाएंगे इस पर। यहाँ पर देखिए Pakora फ्राइज़ हमारे फ्राई हो चुके हैं, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। ये बाज़ार में मिलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमने बनाए हैं। इसकी आवाज़ भी सुनिए कि कितने Crispy करारे बने हैं। माशाल्लाह देखिए कितने अच्छे गोल्डन बने हैं, कलर भी बढ़िया सा आ गया है। तो बहुत ही Crispy करारे बनते हैं और आलू भी पूरी तरह से पक चुके हैं। इसी तरह से दूसरे पकौड़े भी फ्राई कर लेते हैं हम। और बहुत सारे बनकर तैयार होते हैं, सिर्फ तीन आलू ही ली थी मैंने, तो काफ़ी सारे बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर देखिए पकोड़े हमारे फ्राई हो गए हैं। तो StreetFood में जिस तरह से चाट मसाला थोड़ा सा पकोड़े पे डाला जाता है ना, तो उस तरह से हम भी थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डाल देते हैं ताकि ऊपर से और भी ज़्यादा चटपटा सा फ्लेवर आए। तो यहाँ पर बिल्कुल नए तरीके से हम इसे डिश आउट करेंगे। सिल्वर फॉइल का एक डब्बा ले ली मैंने। इसे Ramadan में ज़रूर बनाना। आलू प्याज तो सभी के घर में होते हैं, तो फटाफट से भी बन जाते हैं और घर में सभी को पसंद आएंगे। तब इस पर मेयोनीज़ डालेंगे हम। तो एक बार फ्राइज़ की तरह दिखने वाले Pakora फ्राइज़ पर आपने मेयोनीज़ डालकर देखना, बच्चे तो इस पर टूट ही पड़ेंगे। ये देखिए जब एक एक पकोड़े की फ्राइज़ आप उठाकर खाओगे ना तो बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगी। ये बिल्कुल नए तरीके के पकोड़े फ्राइज़ की रेसिपी दे रही हूँ मैं, बिल्कुल यूनिक तरीके की है। अब बच्चों का सबसे फेवरेट टमाटर केचप डालेंगे।
तो बिल्कुल यूनिक तरीके से इसे हमने डिश आउट किया है। ये देखिए दिखने में कितना बेहतरीन दिख रहा है, खाने में भी ये बहुत ही मज़ेदार बना है। आप इफ्तारी में इसे बनाओगे ना तो बच्चे हो या बड़े सभी इसी पर टूट पड़ेंगे। हल्का सा चाट मसाला पाउडर ऊपर से भी थोड़ा डाल देते हैं। तो देखिए सिर्फ तीन आलू ली थी मैंने और ढेर सारे हमारे ये Pakora फ्राइज बनकर तैयार हो गए हैं। कितने क्रंची Crispy करारे बनकर तैयार हुए हैं। और देख सकते हो आप क्या ऑयल भी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं जाता है। एक जैसे pakore बनाकर हम लोग बोर हो जाते हैं, तो इस तरह से Aloo pyaz के अलग तरीके से ये pakore बनाइए, बहुत टेस्टी बनते हैं। आप इसे इफ्तार पार्टी में भी बना सकते हो। बहुत ही चटपटे टेस्टी से ये Pakora फ्राइज़ हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। तो देखिए कितने बेहतरीन दिख रहे हैं। आप चाहे तो इस तरह से इसे डिश आउट करके खाएं, या फिर हमने ये देखिए Pakora फ्राइज़ फ्राई करके रखा है ना, इसे फ्राई की हुई मिर्ची के साथ भी खा सकते हो। आपको जैसे अच्छे लगे आप उस तरह से इसे खा सकते हो। ऐसे ही नई नई रेसिपी सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।